Hello student, कैसे हैं आप सब? तो जब राजस्थान का राउंड वन का रिजल्ट आया था छः सौ उनतीस के आसपास वो क्लोज हुआ, जो final cut off first round का गया था वो नौ हज़ार चवालीस ए I R तक, और राजस्थान रैंक थी बारह सौ चौंसठ, यहाँ तक वो गया था। तो तब लग रहा था कि अब राउंड टू जो ऑल इंडिया है उसके बाद कुछ स्थिति साफ होनी चाहिए कि आखिर राजस्थान का राउंड टू कितने तक जाएगा। और सबसे ज़्यादा जो परेशान बच्चे हैं वो हैं छः सौ बारह से लेके और छः सौ पंद्रह के बीच में जो बच्चे हैं वो सबसे ज़्यादा परेशान हैं कि वो आखिर क्या करें। तो एक एनालिसिस इस पर अपन बता रहे हैं राजस्थान का कि क्या हो सकता है, जिसके चांसेज लग रहे हैं डाटा के हिसाब से। डाटा जो कह रहा है मैं वो बता रहा हूँ, तो आप अपनी बुद्धि भी बीच में रखें। अगर आपको कोई सीट मिल चुकी है तो, अब आपको नॉर्थ ईस्ट में मिली है या कहीं आप नहीं जाना चाहते वो अलग बात है, पर अगर आपको लगता है कि एक सेफ साइड में आपको सीट मिल चुकी है और आप वहाँ जा सकते हो तो आप वहाँ जाओ। तो ये पूरी बात जो है मैं बता रहा हूँ आपको। तो सबसे पहले अगर किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दे और वीडियो को लाइक कर दे। आप अलग से भी हमें अगर आपको कोई पर्सनल डाउट लगता है तो हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, हमारा व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है। चलिए तो एनालिसिस को शुरू करते हैं। थोड़ा लंबा एनालिसिस है तो आराम से, लेकिन आप स्टेप बाय स्टेप इसको समझने का प्रयास करेंगे। तो देखिए, जब ये राउंड टू का रिजल्ट कल आया तो राउंड टू के जो रिजल्ट है इसमें एक चीज़ तो क्लियर हो गई कि एम्स नीचे तक गया है। एम्स का जो कट ऑफ है वो पचहत्तर पचहत्तर तक गया, एम्स जम्मू। तो तभी लग रहा था कि कुछ बच्चे जिन्होंने स्टेट से भी ले लिया है वो भी ऑल इंडिया से लेंगे। अब इसमें राजस्थान के बच्चों की संख्या सबसे ज़्यादा थी, जो ऑल इंडिया के में भी अच्छी रैंक लेके आए थे और उन्होंने स्टेट में भी टॉपर थे। टॉपर सबसे ज़्यादा जो ऑल इंडिया के बैच में थे राजस्थान स्टेट से ही थे। तो अब जो एनालिसिस था वो इस बेस पे बनना था कि आखिर राजस्थान के जो टॉप रैंकर थे इन्होंने क्या किया है। तो अब चलिए उसके लिए अपन राजस्थान का जो जनरल वाला है उसको खोल लेते हैं। ये देखिए, ये जनरल वाली लिस्ट है राजस्थान की, आपको दिख रही होगी। इसमें ये जो है राजस्थान रैंक है, ये आप देख रहे हैं, ये रा-, राजस्थान रैंक वन और ये है 82 नीट की ऑल इंडिया की रैंक। तो अब जो एनालिसिस अपन ने करने की कोशिश की वो इस बेस पर की कि इन बच्चों ने क्या किया।
82, 117। तो चलिए एक कुछ को अपन देख लेते हैं रैंडमली, जैसे 82 नंबर को अपन देख लें कि यहाँ पर 82 नंबर जिसकी नीट में रैंक थी उसने क्या किया। तो ये देखिए 82 पर आपके ये आए हैं, इन्होंने एसएमएस जयपुर ले लिया है। तो इसका मतलब है कि ये सीट ऑल इंडिया से भर गई, मतलब राजस्थान में एक स्टूडेंट जो था उसने जिसको मिली थी राउंड वन में उसने तो ले लिया है, तो वो तो अब आपके कटअप में आ नहीं रहा। ऐसे ही आप देख लें, चलो ये तो पहले स्टूडेंट की बात थी, अपन अब देख लेते हैं ये कि भाई इसकी रैंक थी 1508, इसने क्या किया, क्योंकि चलो पहले रैंक वाला तो जाएगा ही, 1508 इसकी 114 राजस्थान रैंक थी, इसको देख लेते हैं इसने क्या किया। तो 1508 पर अपन पहुंचते हैं तो अपन देखते हैं 1508 वाले ने क्या किया है। चलिए इसके पहले जो है उसको देख लेते हैं, कोई और को देख लेते हैं, एक आध और को चेक कर लेते हैं अपन। 1508 के पहले अपन चेक कर लेते हैं, 1188 वाले को चेक कर लेते हैं। चलिए 1188 वाले ने क्या किया भाई, इसने भी स्टेट का ही वेट कर रहा है, स्टेट से ले रहा है, या फिर ये ऑल इंडिया से चला गया। ये देखिए 1188 वाला ये एक प्रकार से बीच का भी कहलाया, बहुत ज़्यादा टॉप रैंक पे भी नहीं है। तो ये 1188 वाले ने क्या किया है, ये है 1188, एम्स ऋषिकेश इन्होंने रिपोर्ट कर दिया, मतलब ये चले गए। तो ये एम्स ऋषिकेश चले गए। तो ऐसे ऐसे करके पूरा डाटा जो लिया है, अब जैसे एक बड़ी रैंक देख लें, 3580 देख लें अपन, 3580 आप ये इसमें देखें, 3580 पर कितनी रैंक थी, ये देखिए 3580 पर, ये 3580 पर आपके यहाँ की रैंक थी 403। इन्होंने क्या किया, चलिए इनका देख लेते हैं अपन कि 3580 वाले ने क्या किया। ये थोड़ा सा हो जाएगा कि ये भाई लास्ट रैंक टाइप में ही है, इन्होंने क्या किया है। तो ये देखिए अब 3580 वाले ने क्या किया है, 3580 वाले ने जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज अजमेर ले लिया है, ये यहाँ चला गया है। तो इस हिसाब से ये समझ में आ रहा है कि लगभग लगभग 300 के आसपास बच्चे ऐसे मिल रहे हैं। जनरल भी और ओबीसी भी अपन देखेंगे। ओबीसी इसलिए देखेंगे कि जो जनरल की टॉप रैंक की सीटें वो ओबीसी में भी कन्वर्ट हो जाती हैं, कि अगर ओबीसी वाला आ गया जनरल की सीट भरने के बीच में तो कोटा ओबीसी से नहीं वो जनरल से ही भर जाती हैं जो टॉपर रहते हैं। तो अगर उन्होंने ऑल इंडिया में उनको ओबीसी कैटेगरी से कुछ मिल रहा होगा वो वहाँ चले गए होंगे। तो इस हिसाब से लगभग 300 से 400 बच्चे ऐसे हैं जो दोनों फेज में हैं, दोनों फेज में हैं, उन्हें ऑल इंडिया से भी मिला है और स्टेट से भी मिला है। तो जो इसमें से टॉप रैंकर है जिनको अच्छा मिल गया है वो तो जाएंगे, ये बात तो पक्की समझ में आ रही है, उनको जाना भी चाहिए।
अब मुख्य समस्या ये है कि ये तो हो गई 618 तक की बात, कि जो 618 में अब बच्चा है लगभग, वो तो कहीं ना कहीं सेफ स्कोर में आ गया। 618 तक बच्चा जिसका स्कोर है वो स्टेट से मिल सकता है उसको, उसको ऑल इंडिया से भी मिल चुका है। अब बात आती है कि 615 से 618 वालों को क्या होगा, उनको ज्वाइन कर लेना चाहिए या उनको भी वेट करना चाहिए। तो मैं ये कहूँगा कि जो 612 से 615 के बीच में हैं, 612 से 615 के बीच में अगर उनको अच्छा कॉलेज मिल गया है तो वो जा सकते हैं, उनको जाना चाहिए। और जो 615 से 618 के बीच में है वो चोच कर सकते हैं कि उनको अच्छा कॉलेज मिला है नहीं मिला है, अगर उनको कुछ दिक्कत लग रही है, क्योंकि ओवरऑल देखने में ये लग रहा है कि 615 तक स्कोर तो सेफ है राजस्थान में, 615 तक। और उनके लिए क्या कंडीशन है ये भी बता दे रहे हैं जो 608 से 612 के बीच में कहीं हैं। 608 से 612 के बीच में उनके पास राजस्थान का मॉपअप राउंड भी होगा और इसके साथ साथ उनके पास ऑल इंडिया का मॉपअप भी होगा। क्योंकि क्या हुआ है, एम्स जम्मू किसी ने ले लिया है, किसी ने बहुत दूर दूर के एम्स ले लिए हैं, तो इन सबको अगर किसी स्टेट से किसी स्टेट से इनको अच्छा मिल रहा हो और आपके स्टेट में इतने हाई रैंक गई है, दूसरे स्टेट में तो नहीं गई है, तो जब इनका मॉपअप होगा ऑल इंडिया का, ऑल इंडिया का मॉपअप भी होता है इसके बाद, अभी ऑल इंडिया ख़त्म नहीं हुआ है, ऑल इंडिया का मॉपअप होगा वो उस समय अगर वो अप्लाई कर दें, वो नज़र रखें और चैनल भी उनको बताएगा, तो उनके चांसेस वहाँ सबसे पहले बनेंगे, क्योंकि आपके स्टेट के बच्चे आपके स्टेट से ले चुके होंगे, मॉपअप तक वो रुकेंगे नहीं। सेकंड में जो छोड़ेगा नहीं वो मॉपअप में जा नहीं सकता, सेकंड राउंड में जिसने ले लिया, तो उनकी चांसेस भी बन सकते हैं। तो 608 से 610 वाले भी निराश नहीं हो, प्रिपरेशन अपनी रखें, पर उसके साथ साथ इसके लिए भी सोच सकते हैं। और जो मैंने आपको बताया जिनको मिल गया है, अगर उनको अच्छा कॉलेज लग रहा है, MBBS करना है, तो वो कॉलेज नहीं छोड़ेंगे, ऑल इंडिया से भी जा सकते हैं। स्टेट का वेट नहीं करें, अगर उनको लगता है स्टेट से उनको बहुत अच्छा कॉलेज नहीं मिलेगा, वो लास्ट कहीं टकराएंगे, और अगर उनको लगता है कि स्टेट में ही रहना है और स्टेट का अच्छा कॉलेज उनको मिल सकता है तो वो रिस्क लें, वो अपने बेस पे रिस्क लें। इस बार का जो कट ऑफ है उसके हिसाब से अगर आपको कॉलेज मिल गया है और ठीक ठाक है और अच्छा आपको लग रहा है तो आपको उसको ज्वाइन कर लेना चाहिए, क्योंकि चांस लेना ठीक नहीं है। तो, तो इस हिसाब से जो पूरी बातचीत का सार है वो मैं आपको बता दूं कि ऑल इंडिया कोटा से अभी जो बच्चों को मिला है उसमें उसके हिसाब से 615 तक राजस्थान में सेफ स्कोर लग रहा है। उसके नीचे वाले बच्चों को मॉपअप से ऑल इंडिया के मिल सकता है और राजस्थान के मॉपअप से भी मिल सकता है, अगर राजस्थान के बच्चे ऑल इंडिया के मॉपअप से कहीं चले गए तो। तो दोनों केसों में ये बेनिफिट मिल सकता है। कुछ बच्चों ने राजस्थान के मैनेजमेंट सीट के बारे में पूछा है, उसके लिए एक वीडियो अलग से हम बनाएंगे। आप कमेंट बॉक्स में लिखें अगर आपको मैनेजमेंट के बारे में जानना है तो। तो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। हमें आप व्हाट्सअप भी कर सकते हैं, लेकिन आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि कोई भी बच्चा व्हाट्सअप करेगा तो उसको पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। Thanks for watching, please subscribe our channel.